नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे विराम चिन्ह की या पंक्चुएशन मार्क्स बोलते हैं। अ, अगर हम इसकी स्टार्टिंग करें और अगर एक अध्यापक हैं वो बच्चों को कुछ समझा रहे थे, ठीक है, वो बोले बच्चों मेरी बात केवल सुनो मत लिखो। तो यहाँ जो अध्यापक की बात है तो अलग-अलग बच्चों ने, कुछ बच्चों ने अपनी कॉपियों में अलग-अलग बातें लिखना स्टार्ट कर दिया। तो जानते हो अध्यापक जी की बात का अर्थ विद्यार्थियों ने अलग-अलग प्रकार से किस प्रकार से ग्रहण किया? कुछ ने कहा अध्यापक जी बोले बच्चों मेरी बात केवल सुनो मत लिखो, और दूसरे अध्यापक जी बोले बच्चों मेरी बात केवल सुनो मत लिखो। तो इस प्रकार ये जो स्थिति उत्पन्न हुई है ये किसकी वजह से हुई है? प्रॉपर विराम चिन्ह का प्रयोग नहीं होता तब ऐसी स्थिति जो है कई बार उत्पन्न हो जाती है। तो जो पहला जो वाक्य था, पहले वाक्य में सिर्फ केवल सुनो मत लिखो और दूसरे वाक्य में केवल सुनो मत लिखो। तो इस प्रकार छोटे से विश्राम या छोटे से विराम चिन्ह के प्रयोग ने वाक्य के पूरे अर्थ को ही बदल दिया है। तो वाक्यों के शुद्ध लेखन और उनके आशय के शुद्ध स्पष्टीकरण के लिए हम विराम चिन्हों का बहुत प्रयोग करते हैं। इसलिए लेखन कार्य करते समय हम अपने भावों को व्यक्त करने के लिए वाक्य के बीच में या अंत में कुछ समय के लिए रुकते हैं। व्याकरण में यही रुकना विराम कहलाता है। विराम चिन्ह का मतलब पॉइंट होता है और जब हम कोई भी वाक्य लिखते हैं उसको पूरा होने के बाद विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अतः इसी विराम को प्रकट करने के लिए निश्चित चिन्हों का जो प्रयोग किया जाता है उन्हीं चिन्हों को हम बोलते हैं विराम चिन्ह। अगर आप एग्जाम्पल देख लें तो अब एक ही बात है, यह अच्छी पुस्तक है। अगर हम इसे विस्मयबोधक जो हम आगे पढ़ेंगे उसमें बोलेंगे तो यह अच्छी बुक है, पुस्तक है, और Question mark के रूप में पढ़ेंगे या प्रश्नवाचक चिन्ह के रूप में पढ़ेंगे तो यह अच्छी पुस्तक है। इस तरह अनेक चिन्हों के माध्यम से हम उसके भावों के अंदर जा सकते हैं, भावों को पढ़ सकते हैं। तो प्रमुख जो विराम चिन्ह हैं वह है फर्स्ट फुल स्टॉप या पूर्ण विराम, जिसका कि किस प्रकार से उसे दर्शाया जाता है वो चिन्ह भी यहाँ मैंने बताया है। सेकंड है कॉमा या अल्प विराम, कॉमा हम लगाते हैं। देन सेमी कॉलन अर्ध विराम, कॉलन अपूर्ण विराम, Question mark प्रश्नवाचक चिन्ह, Exclamation mark या विस्मय सूचक चिन्ह, डैश जिसे निर्देशन चिन्ह कहा जाता है, इनवर्टेड कोमा या उद्धरण चिन्ह और अल्प विराम। तो ये सभी जो है विराम चिन्ह के प्रकार हैं। इसके अलावा कुछ अन्य प्रकार भी होते हैं।
अन्य चिन्ह है योजक चिन्ह, अवतरण चिन्ह, विवरण चिन्ह तथा संक्षेप सूचक। अब हम इनके बारे में डिटेल में अध्ययन कर लेते हैं। पहला जो कि पूर्ण विराम है, तो प्रश्नवाचक और विस्मयवाचक वाक्यों को छोड़कर हम अभी पढ़ेंगे प्रश्नवाचक और विस्मयवाचक वाक्य क्या होते हैं। तो इनको छोड़कर अन्य प्रकार के वाक्यों के अंत में विराम चिन्ह का प्रयोग ही किया जाता है। हम जनरली कोई भी बात बोल रहे हैं और उस बात को बोलने के बाद जब हम ख़त्म करते हैं या फिर उसको जब लिखेंगे तब उसके बाद हम एक पूर्ण विराम का उपयोग करते हैं। जैसे कि मैंने आज बहुत अच्छा खाना खाया था। अब मैंने जब था लिख दिया है उसके बाद मैं एक विराम चिन्ह लगाऊँगी और यह होगा पूर्ण विराम, ठीक है। रविवार को यहाँ बाजार बंद रहता है, तो है के बाद मैं एक पूर्ण विराम लगाऊँगी। दहेज लेना या देना सामाजिक बुराई है। तो इस तरह के जो वाक्य हैं जिनमें प्रश्नवाचक या विस्मयवाचक वाक्यों का प्रयोग नहीं हो रहा है, उनके अंत में विराम चिन्ह जो यूज में लिया जाता है वह है पूर्ण विराम चिन्ह। उसके बाद सेकंड है अल्प विराम। अब पूर्ण विराम का प्रयोग वाक्य की पूर्णता के बाद होता है, ठीक है, अंत में होता है। लेकिन जब अल्प विराम का प्रयोग का उपयोग किया जाता है तो वाक्य के बीच में जब हम बहुत समय, कम समय के लिए रुकते हैं उस समय हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। जैसे राकेश अपनी सारी संपत्ति, भूमि और मन मर्यादा खो गया। वो बच्चा जो कल रो रहा था आज हंस रहा है, ठीक है। तो हम बहुत क्षण भर के लिए यहाँ पे हमने विराम किया है। तो ऐसे प्रकार के जो चिन्ह का उपयोग किया जाता है उन्हें कहा जाता है अल्प विराम। जैसे जहाँ पहले हाहाकार था वहाँ अब चित्कार है। पानी गांव-गांव में घुस गया अब घरों में घुस रहा है। तो ये जो है पा, पानी गांव में घुस गया, देन अल्प विराम लगाया जाएगा, देन अब घरों में घुस रहा है। तो इस प्रकार के जो चिन्ह होते हैं उन्हें अल्प विराम या कॉमा कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है अर्ध विराम। ऐसे चिन्ह जहाँ अल्प विराम से कुछ अधिक और पूर्ण विराम से कुछ कम रुकने की आवश्यकता हो वहाँ अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो ऐसे चिन्ह जो कि अल्प विराम से तो ज़्यादा समय के लिए रुकते हैं लेकिन पूर्ण विराम से कम समय के लिए रुकने की आवश्यकता होती है, वहाँ अर्ध विराम का उपयोग किया जाता है। और इसमें जिस चिन्ह का उपयोग किया जाता है वो यहाँ मैंने दर्शाया हुआ है। इसका एक उदाहरण अगर देखें, वो मुझे बहुत मानता भी है, वो मेरी बुराई भी करता है, ठीक है। इसी प्रकार बहुत बड़ी चीजें, लेकिन क्या ये ही पर्याप्त और सब कुछ है, ठीक है। तो इस तरह के जो चिन्ह होते हैं जो अल्प विराम से अधिक और पूर्ण विराम से कम रुकते हैं, रुकने की आवश्यकता होती है जहाँ, उन चिन्हों को अर्ध विराम चिन्ह कहा जाता है। उसके बाद अगर हम अगले चिन्ह की बात करें तो प्रश्न सूचक चिन्ह या प्रश्नवाचक चिन्ह, ऐसे चिन्ह, जब भी हम कोई वाक्य में कोई प्रश्न पूछते हैं या क्वेश्चन पूछा जाता है तो वाक्य के अंत में उस समय हम पूर्ण विराम या अर्ध विराम का प्रयोग नहीं करेंगे, वहाँ वाक्य के अंत में प्रश्न सूचक चिन्ह का ही प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए, क्या आप मेरे साथ चलेंगे? तो इसके लास्ट में क्या है, एक प्रश्नवाचक प्रश्न पूछा जा रहा है तो यहाँ पर Question mark लगेगा। वह सब मेरे दिमाग में क्या आ घुसा, इसके आगे Question mark लगेगा, ठीक है। तो ऐसे वाक्य जिनमें लास्ट में कोई प्रश्न पूछा जा रहा है उसके अंत में प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद अगर हम अगला चिन्ह देखें, वह है विस्मयादिवाचक चिन्ह या विस्मय सूचक या संबोधन चिन्ह। इसका उपयोग मुख्य रूप से हर्ष, शोक, घृणा, भय, तिरस्कार आदि मनोभावों को प्रकट करने तथा किसी को संबोधित करने, बुलाने आदि के विस्मय सूचक और संबोधन चिन्ह के प्रयोग के रूप में किया जाता है, ठीक है। अचानक से कई बार हम बहुत खुश होते हैं या किसी चीज़ को एकदम से देकर बहुत उल्लास या प्रसन्नता होती है, या कई बार बहुत दुखी होते हैं, या किसी चीज़ को हम बस किसी बहुत आश्चर्य के साथ जब देखते हैं, या कभी किसी को घृणा या तिरस्कार के मनोभावों को जब प्रकट करना होता है, उस समय हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं जिसे बोलते हैं विस्मयादिवाचक चिन्ह। जैसे अरे तुम कब आए, ठीक है, तो यहाँ अरे के बाद कौन सा चिन्ह लगेगा, विस्मय सूचक, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड अगर कोई चीज हुई है तो विस्मय या आश्चर्य की दृष्टि से देखा गया है। सुशील इधर आओ, तो इस तरह के जो चिन्ह है, अरे कलछी तो घर ही छूट गई, तो यहाँ विस्मय सूचक शब्द का चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा। विस्मय आदि वाचक चिन्ह के बाद अगला जो चिन्ह है वह है निर्देशन चिन्ह। निर्देशन चिन्ह का जो प्रयोग है आगे आने वाले विवरण को संकेतित करने के लिए किया जाता है, ठीक है। जैसे उदाहरण यहाँ दिया हुआ है, मेहनत से सब कुछ मिल सकता है, डैश धन दौलत सुख यश आदि। यहाँ इसी प्रकार अगर दूसरा उदाहरण लूँ, संज्ञा के तीन भेद हैं, भेद हैं, डैश जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। तो किसी भी आगे अगर किसी भी चीज का हम विवरण देने जा रहे हैं तो उससे पहले हम निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। निर्देशक चिन्ह के बाद अगला चिन्ह होता है योजक चिन्ह। इस चिन्ह का प्रयोग सामासिक शब्दों, शब्द युग्मों और पुनरुक्त शब्दों के बीच में किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए जैसे हम कई बार बोलते हैं कभी-कभी या धीरे-धीरे या उछलता कूदता, ठीक है, तो ऐसे जो शब्द होते हैं पुनरुक्त शब्द हैं या सामाजिक सामासिक शब्द हैं या कोई शब्द युग्म है, उनके साथ योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। योजक चिन्ह के पश्चात अगला जो चिन्ह है वह है उद्धरण चिन्ह। किसी अवतरण या उद्धरण चिन्ह जो है, ये चिन्ह मेनली दो प्रकार के होते हैं, या तो इखरे होते हैं या दुखरे होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कई बार दो ऊपर की तरफ कॉमा लगाए जाते हैं, या तो एक कॉमा होता है या दो कॉमे कॉमा लगे होते हैं। तो उसे इसी आधार पर दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला होता है इखरा उद्धरण चिन्ह और दूसरा होता है दोहरा उद्धरण चिन्ह। इखरा उद्धरण चिन्ह किसी के उपनाम, कविता, पुस्तक आदि शीर्षक के साथ हमेशा इखरी इखरे उद्धरण चिन्ह का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आपने जैसे कई लेखकों का अगर नाम सुना है, रामधारी सिंह दिनकर, तो उनका जो दिनकर नाम है, जो उनको उपनाम दिया गया है, उसके ऊपर एक हरा उद्धरण चिन्ह का ही प्रयोग किया जाएगा। या फिर किसी प्रसिद्ध रचना का, कोई पुस्तक का नाम देखते हैं जैसे साकेत, तो उसके ऊपर सिर्फ एक ही कॉमा ऊपर दोनों साइड लगाया जाएगा। परंतु किसी व्यक्ति के कथन को मूल रूप में उद्धृत करने के लिए हमेशा दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। किसी पर्टिकुलर व्यक्ति ने कुछ बोली है बात, उस बात को बताने के लिए हमेशा दोहरे उद्धरण चिन्ह का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ मैंने बताया है, महात्मा गांधी ने कहा, उसके बाद जो दो कोमे हैं, सत्य ही ईश्वर है, तो ये डबल इन्वर्टेड कोमा में आएगा या दोहरे उद्धरण चिन्ह में इसका प्रयोग किया जाएगा। तो ये है अवतरण या उद्धरण चिन्ह। इसके बाद अन्य है एक लाघव चिन्ह। अब लाघव चिन्ह क्या होते हैं, इन्हें संक्षेप सूचक चिन्ह भी कहा जाता है। शब्दों को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है, ठीक है। और इसके लिए मुख्य रूप से हम डॉट का उपयोग करते हैं। जैसे डॉक्टर है तो हम पूरा डॉक्टर नहीं लिख के हम डॉ के आगे डॉट लगा देते हैं। अगर प्रोफेसर है तो प्रोफेसर का संक्षिप्त करण करने के लिए हम प्रो के आगे एक डॉट लगा देते हैं। अब बैचलर ऑफ आर्ट्स है तो हम सिर्फ बी के आगे डॉट, ए के आगे डॉट, बी ए लिख देते हैं। कई बार पी टी ओ लिखना होता है तो P dot T dot O, कृपया पृष्ठ उलटिए, तो क्र के आगे डॉट, प के आगे डॉट और उ के आगे डॉट लगा देते हैं। तो ऐसे जो सूचक चिन्ह होते हैं उन्हें संक्षेप सूचक या लाघव चिन्ह कहा जाता है, जिनका प्रयोग सिर्फ शब्दों को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए ही किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने पढ़े विराम चिन्ह। हमारा चैनल अगर आपको अच्छा लगा तो please subscribe our channel Suvidyaa. धन्यवाद।